अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। I am Syeda Kamna Nadeem, I am your biology teacher for class ninth. Students, आज जो टॉपिक हम स्टडी करने जा रहे हैं वो रिमेनिंग टाइप है कंपाउंड टिश्यू की, और हम डिस्कस करेंगे phloem टिश्यू की डिटेल को। हम देखेंगे कि phloem टिश्यू का क्या स्ट्रक्चर है, इसकी क्या डेफिनेशन है, क्या रोल है, और हम इसकी डायग्राम भी देखेंगे। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। स्टूडेंट्स, आज हम स्टडी करने जा रहे हैं phloem टिश्यू को। Phloem टिश्यू कॉम्प्लेक्स या फिर कंपाउंड टिश्यू की ही टाइप है। हम लोग ने अपने पिछले लेक्चर में कॉम्प्लेक्स टिश्यू, कंपाउंड टिश्यू को डिफाइन किया था, और हमें पता है कि कॉम्प्लेक्स टिश्यू को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं। A tissue which is composed of more than one type of cell is known as compound or complex tissue. तो हम देखते हैं वो टिश्यूज़ जो कि एक से ज़्यादा टाइप ऑफ सेल से मिलकर बनते हैं वो क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं कंपाउंड या फिर कॉम्प्लेक्स टिश्यू। और हमने ये भी स्टडी किया था कि कॉम्प्लेक्स टिश्यूज़ की दो टाइप्स हैं, जैसे कि जाइलम और phloem. जाइलम टिश्यूज़ को हमने डिटेल में स्टडी किया था अपने पिछले लेक्चर में। आज जो हम डिटेल में स्टडी करेंगे वो है कॉम्प्लेक्स टिश्यू की सेकंड टाइप, और वो है phloem टिश्यू। स्टूडेंट्स, अगर हम लोग phloem टिश्यू को देखें कि phloem टिश्यू जो है वो उसको हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं, तो हम कहते हैं कि phloem tissue is a complex tissue that is used to transport food throughout the plant body. यानी ऐसा टिश्यू जो कि कॉम्प्लेक्स टिश्यू है, यानी more than one type of cell से मिलकर बना है। और ये क्यों यूज़ होता है? ये यूज़ होता है in the conduction of food, या फिर हम कह सकते हैं in the transportation of food throughout the plant body, यानी प्लांट बॉडी के उन पार्ट्स तक ये फूड को कंडक्ट करता है या ट्रांसपोर्ट करता है जहाँ पर फूड मौजूद नहीं होता। स्टूडेंट्स, अगर हम लोग phloem टिश्यू की बात करें तो phloem टिश्यू दो टाइप्स के सेल से बना है, लेकिन इसके स्ट्रक्चर पे जाने से पहले हम ये देख लेते हैं कि phloem टिश्यू एक ग्रीक वर्ड से ओरिजिनेट हुआ था और उसका मतलब था बार्क। क्योंकि हम ये देखते हैं कि ट्रीज में जो phloem टिश्यू है ये बनाते हैं inner most layer of the bark, यानी हम यूँ कह सकते हैं कि in trees the inner most layer in the bark is known as phloem. यानी phloem में जो सबसे अंदर की तरफ लेयर होती है वो किस चीज़ से बनी होती है? वो इन्हीं phloem टिश्यू से बनी होती है, जिसकी वजह से हम इसको नाम देते हैं phloem का। और ये ग्रीक वर्ड से ओरिजिन हुआ था वर्ड, और जिसका मतलब था बार्क।
यानी कि दरख्त की छाल। स्टूडेंट्स, अब हम देख लेते हैं phloem टिश्यू का स्ट्रक्चर और हम ये देखते हैं कि phloem टिश्यू दो मेन टाइप्स ऑफ सेल्स से मिलकर बनते हैं। पहली टाइप है सीव ट्यूब सेल्स या सीव ट्यूब्स और दूसरी टाइप है कंपेनियन सेल्स। स्टूडेंट्स, अगर हम लोग सीव ट्यूब सेल्स की बात करें तो ये लॉन्ग होते हैं, इसके अलावा इनकी एंड वॉल्स प्रेजेंट होती हैं और हम ये देखते हैं कि ये जो सेल्स होते हैं ये भी आपस में ज्वाइन होते हैं और ये ज्वाइन होके लंबी लंबी क्या करते हैं, लॉन्ग ट्यूब्स बनाते हैं। तो हम ये देखते हैं स्टूडेंट्स, ये जो सीव ट्यूब सेल्स हैं ये लॉन्ग होते हैं, इसके अलावा इनकी एंड वॉल्स भी होती हैं और ये आपस में ज्वाइन होते हैं और ये लंबी ट्यूब्स की फॉर्म बना देते हैं। यानी हम ये देखते हैं कि फाइनल स्ट्रक्चर जैसा आप लोगों को सीव ट्यूब सेल्स का नज़र आएगा तो वो सेल्स आपस में ज्वाइन होंगे और ये ज्वाइन होके सेल्स जो है वो क्या बनाएंगे, लॉन्ग ट्यूब्स बनाएंगे। इसके बाद हम ये देखते हैं कि अगर हम ये देखें कि ये जो सीव ट्यूब सेल्स हैं जब ये इमेच्योर होते हैं तो इनके पास इनका अपना न्यूक्लियस भी मौजूद होता है और साथ-साथ बहुत सारे ऑर्गेनल्स भी इनके सेल्स में पाई जाती हैं। लेकिन मैच्योरिटी पर, यानी जब ये आगे फर्दर जो है वो ग्रो करते जाते हैं, जब ये बड़े हो जाते हैं, मैच्योर हो जाते हैं, तो उसके बाद हम देखते हैं मैच्योरिटी पर ये जो सेल्स यानी सीव ट्यूब सेल्स जो होते हैं ये अपना न्यूक्लियस और बहुत सारी जो ऑर्गेनल्स होते हैं वो क्या कर लेते हैं, खो देते हैं, जिसकी वजह से हम ये देखते हैं कि इन्हीं phloem tissues में मौजूद जो सेकंड टाइप है सेल की, जो कि कंपेनियन सेल है, वो इन सीव ट्यूब सेल्स के लिए प्रोटीन सिंथेसाइज करता है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि ये कंपेनियन सेल जो है ये सीव ट्यूब सेल का एक बहुत ही अच्छा कंपेनियन है, यानी कि बहुत ही अच्छा दोस्त है कि जब मैच्योरिटी पर ये सीव ट्यूब सेल्स जो हैं ये अपना न्यूक्लियस और बहुत सारी ऑर्गेनल्स जो है वो लॉस्ट कर देते हैं, तो ये कंपेनियन सेल्स ही वो सेल्स होते हैं जो कि क्या करते हैं, इन सीव ट्यूब सेल्स के लिए प्रोटीन बनाते हैं। इसके अलावा अगर हम लोग कंपेनियन सेल्स का स्ट्रक्चर देखें तो हम ये देखते हैं कि ये कंपेनियन सेल्स जो हैं ये भी लॉन्ग होते हैं और ट्यूब की फॉर्म में आपको नज़र आएंगे। स्टूडेंट्स, अगर हम लोग ये देखें कि किस फॉर्म में और किस मैकेनिज्म के थ्रू जो फूड है वो ट्रांसपोर्ट होता है, तो हम ये देखते हैं कि phloem tissues में ये फूड ट्रांसपोर्ट होता है और इस प्रोसेस को हम नाम देते हैं ट्रांसलोकेशन का। अब कौन सा मैकेनिज्म यूज़ होता है इस ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड के लिए, तो स्टूडेंट्स हम ये देखते हैं कि इसके लिए मैकेनिज्म यूज़ होता है pressure flow mechanism. Students, pressure flow mechanism को डिस्कस करने से पहले हम ये देख लेते हैं कि लीव्स में जो मीजोफिल सेल्स होते हैं उनमें सिंथेसाइज होता है ग्लूकोज, और ग्लूकोज किस प्रोसेस के थ्रू बनता है, वो बनता है फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के थ्रू।
अब कुछ ग्लूकोज तो हम ये देखते हैं कि कुछ ग्लूकोज यूटिलाइज हो जाते हैं, प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स जो है वो उसको अपनी डिफरेंट एक्टिविटीज़ में जो है वो यूटिलाइज कर लेते हैं। लेकिन स्टूडेंट्स हम ये ऑब्जर्व करते हैं कि कुछ जो ग्लूकोज होता है वो बच जाता है और ये एक्सेस ग्लूकोज जो कि बच जाता है ये कन्वर्ट हो जाता है in the form of sucrose. अब ये सुक्रोज जो है ये फर्दर जो पार्ट्स होंगे प्लांट्स के वहाँ पर जो है वो स्टोर होगी। स्टूडेंट्स प्रेशर फ्लो मैकेनिज्म को डिस्कस करने से पहले मैंने आपको ये बताया कि ग्लूकोज सिंथेसाइज होता है मीजोफिल सेल्स में, और मीजोफिल सेल्स में जो ग्लूकोज होता है उसमें से कुछ ग्लूकोज यूटिलाइज हो गया, बाकी ग्लूकोज सुक्रोज की फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। अब ये जो सुक्रोज है ये जो है ये कंडक्ट होगा या ट्रांसपोर्ट होगा different parts of the plant में थ्रू phloem टिश्यू। और ये कौन से मैकेनिज्म के थ्रू होगा? ये होगा प्रेशर फ्लो मैकेनिज्म के थ्रू ट्रांसपोर्टेशन। इस ट्रांसपोर्टेशन को ट्रांसलोकेशन का हमने नाम दिया। अब हम देखते हैं प्रेशर फ्लो मैकेनिज्म के लिए सबसे पहले आपको जो है वो दो टर्म्स पता होने चाहिए, एक सोर्स और एक सिंक। हम ये देखते हैं कि लीव्स जहाँ पर ये ग्लूकोज सिंथेसाइज हो रहा है इस लीव को हम कहेंगे सोर्स, क्योंकि स्टूडेंट्स हम ये देखते हैं कि ये लीव्स सोर्स हम इनको क्यों कह रहे हैं, क्योंकि लीव्स वो ऑर्गन्स है जिनमें कि ग्लूकोज सिंथेसाइज हो रहे हैं और ये ग्लूकोज कन्वर्ट होगा सुक्रोज में और ये फर्दर ट्रांसपोर्ट होगा through phloem tissues to other parts of the plant, जिनको कि हम नाम देंगे सिंक का। यानी इसका मतलब ये हुआ कि सोर्स वो पोर्शन है या ये वो ऑर्गन है जहाँ पर ग्लूकोज सिंथेसाइज हो रहे हैं और एक्सेस में प्रेजेंट है, और सिंक वो ऑर्गन्स हैं, प्लांट पार्ट्स है जहाँ पर के ग्लूकोज की कमी है और वहाँ पर ग्लूकोज चाहिए। तो हम ये देखते हैं कि अब क्या होगा कि जो मीजोफिल सेल्स हैं जहाँ पर ये ग्लूकोज सिंथेसाइज हुआ है और कन्वर्ट हुआ है सुक्रोज की फॉर्म में, वहाँ पर सल्यूट की कंसंट्रेशन ज़्यादा है, जिसकी वजह से हम ये देखते हैं कि जाइलम टिश्यूज़ के थ्रू वाटर जो है वो एंटर होगा इन मीजोफिल सेल्स में, जिसकी वजह से यहाँ पर फूड और वाटर का एक प्रेशर बन जाएगा। और इस प्रेशर की वजह से हम ये देखेंगे कि ये जो फूड है और ये जो वाटर है ये लिक्विड या एक आप समझे मिक्सचर की फॉर्म में या एक सैप की फॉर्म में जो है वो ये मूव करेगा मीजोफिल सेल से, ये आ जाएगा या एंटर हो जाएगा एक प्रेशर के थ्रू इन phloem cells के अंदर या इन phloem tissues के अंदर। इसके बाद हम ये देखते हैं कि जब ये एक प्रेशर के तहत जो है ये एंटर होगा phloem tissues में और ट्रांसलोकेट होगा, यानी कि ये उन पार्ट्स की तरफ मूव करेगा जहाँ पर ग्लूकोज या सुक्रोज की कमी है।
अब हम देखते हैं ये phloem जो tissues हैं ये ट्रांसलोकेशन में हेल्प करेंगे इस सैप की या इस मिक्सर या सोल्यूशन की जिसमें के वाटर भी है और ऑर्गेनिक मटेरियल या हम कहते हैं ऑर्गेनिक जो फूड है वो भी आपका इसी वाटर में जो है ये मौजूद है। हम ये देखते हैं कि phloem tissues जो है ये इस सैप को ट्रांसलोकेट करेगा और ये ट्रांसलोकेट करके कहाँ पर पहुँचा देगा, सिंक की तरफ पहुँचा देगा, यानी उन पार्ट्स की तरफ पहुँचा देगा जहाँ पर सुक्रोज की कंसंट्रेशन कम है। और फिर ये जो फूड है या ये जो सैप है ये सोर्स से जो है वो निकला और सोर्स से निकलने के बाद ये एंटर हुआ कहाँ पर, phloem tissues में, जहाँ पर हम ये देखते हैं कि एक प्रेशर की हेल्प से जो है ये मूव किया टुवर्ड्स the sink और फिर ये बाकी पार्ट्स तक पहुँचा जहाँ पर सुक्रोज की कमी थी। तो ये मैकेनिज्म था जिसके थ्रू जो है ये ट्रांसलोकेशन होती है फूड की through out the plant body. तो आप लोगों को स्टूडेंट्स पता चल गया कि किस तरह किसी भी प्लांट के अंदर जो है फूड की ट्रांसपोर्टेशन होती है या कंडक्शन होती है, और इस ट्रांसपोर्टेशन या कंडक्शन ऑफ फूड को हमने क्या नाम दिया, ट्रांसलोकेशन का। स्टूडेंट्स मुझे उम्मीद है आज के लेक्चर की आपको समझ आ गई होगी, लेकिन यहाँ पर मैं आपसे एक छोटा सा क्विज लूँगी और आपको एक छोटी सी एक्टिविटी दूंगी करने के लिए। तो हम चलते हैं अपने क्विज की तरफ। सबसे पहले जो मेरे पास क्वेश्चन है वो है डिफाइन phloem टिश्यू। तो phloem टिश्यू आपके पास जो है phloem टिश्यू क्या है? phloem टिश्यू ऐसा टिश्यू होता है जो कि कॉम्प्लेक्स टिश्यू है और ये कंडक्ट करता है फूड को through out the plant body. इसके बाद स्टूडेंट्स आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन है give structure of phloem tissue. तो यहाँ पर आपको पता है कि phloem टिश्यू जो है वो किन दो सेल्स से या किन दो मेन कंपोनेंट से मिलकर बना हुआ है। तो हम देखते हैं कि एक है सीव ट्यूब सेल्स और दूसरा है कंपेनियन सेल्स। इसके बाद स्टूडेंट्स हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है give role of companion cells, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आप लोगों को पता है कि कंपेनियन सेल्स, अगर आपको ये भी पूछ लिया जाए कि what are companion cells, तो भी इसका यही आंसर होगा कि कंपेनियन सेल्स प्रोवाइड या synthesize protein for the sieve tube cells, क्योंकि हमें पता है कि कंपेनियन सेल्स जो वो क्या काम करते हैं, ये प्रोटीन्स बनाते हैं किसके लिए, सीव ट्यूब सेल्स के लिए। और ये क्यों बनाते हैं प्रोटीन्स, इसका जो रीज़न है वो मैंने आपको बताया है। ये सीव ट्यूब सेल्स मेच्योर होते हैं तो उस वक्त न्यूक्लियस और बहुत सारे ऑर्गेनल्स जो है उनका लॉस हो जाते हैं और हम ये देखते हैं कि वो अपनी प्रोटीन खुद सिंथेसाइज नहीं कर सकते, जिसकी वजह से कंपेनियन सेल्स इनको प्रोटीन जो है वो सिंथेसाइज करके प्रोवाइड करते हैं। इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, what are sieve tube cells. तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि सीव ट्यूब सेल्स जो है ये लॉन्ग सेल्स होते हैं। इसके अलावा हम देखते हैं कि इनमें एंड वॉल्स भी होती हैं और ये आ, क्या करते हैं, ये आपस में ज्वाइन होते हैं और ये लॉन्ग ट्यूब्स की फॉर्म में आपको नज़र आते हैं।
इसके बाद स्टूडेंट्स आपको जो है वो यहाँ से लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकता है और ये लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो आया भी हुआ है, तो आप लोगों ने इस लॉन्ग क्वेश्चन को कैसे अटैम्प्ट करना है और ये कैसे आपसे पूछा जा सकता है तो मैं आपको बता देती हूँ। Write note on phloem tissue, अगर सिर्फ phloem टिश्यू पे नोट आएगा तो आप लोग कैसे उसको लिखेंगे। सबसे पहले आप phloem टिश्यू की डेफिनेशन लिखेंगे, इसके बाद आप लोग phloem टिश्यू के बारे में जो है उसका स्ट्रक्चर बताएंगे कि phloem टिश्यू जो है वो किन किन सेल्स से मिलकर बनता है। आप लोग सीव ट्यूब सेल्स के बारे में और साथ साथ आप कंपेनियन सेल्स के बारे में बताएंगे और इनकी एक्सप्लेनेशन देंगे, और एंड पर आप डायग्राम बनाएंगे phloem टिश्यू की जिसको आप प्रॉपरली लेबल भी करेंगे। एक और जो लॉन्ग क्वेश्चन यहाँ से आ सकते हैं वो मैंने आप लोगों को पिछले लेक्चर में भी बताया था कि write note on compound tissue, तो आप लोगों ने क्या करना है, कंपाउंड टिश्यू को डिफाइन करना है, उसके बाद उसकी जो दो टाइप्स हैं जाइलम टिश्यू और phloem टिश्यू, इन दोनों को एक्सप्लेन करना है और आप लोगों ने ये एक्सप्लेनेशन जो है वो हेडिंग्स के साथ देनी है कि सबसे पहले आप जाइलम टिश्यू को एक्सप्लेन करेंगे, फिर phloem टिश्यू को एक्सप्लेन करेंगे। जाइलम टिश्यू की डायग्राम आप जाइलम टिश्यूज़ के साथ बनाएंगे और phloem टिश्यू की डायग्राम आप phloem tissues के साथ बनाएंगे। और किस चीज़ से बनाएंगे, आप पेन से बनाएंगे। पेंसिल आप लोग यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि आप लोग को अलाउ नहीं है। तो आज की छोटी सी एक्टिविटी आप लोग के लिए, और वो एक्टिविटी ये है कि क्विज में पूछे जाने वाले जो क्वेश्चंस हैं इनकी आपने रिटन प्रैक्टिस करनी है, साथ ही साथ आपने phloem टिश्यू को लॉन्ग वाइज भी अटेम्प्ट करना है और हेडिंग्स बना के आपने अटेम्प्ट करना है और आपने इसकी डायग्राम भी ड्रॉ करनी है पेन से, ताकि आप लोग की बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस हो जाए किस चीज़ की, एग्ज़ाम की प्रेपरेशन की, और आप लोग की प्रैक्टिस हो जाए कि किस तरह अगर ये लॉन्ग क्वेश्चन आपको आता है तो आप लोग किस तरह उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप लोग मेरी इंस्ट्रक्शंस को ज़रूर फॉलो करेंगे। स्टूडेंट्स आज हमने डिस्कस किया phloem tissues को। हमने देखा कि phloem tissues किस तरह कंडक्ट करते हैं फूड को थ्रू आउट the plant body. इसके साथ साथ हमने इसके स्ट्रक्चर को भी डिस्कस किया और हमने देखा कि इसके स्ट्रक्चर को बनाने में कौन-कौन से सेल्स शामिल होते हैं और हमने किन-किन सेल्स की डिटेल को स्टडी किया। हमने देखा सीव ट्यूब सेल्स को और कंपेनियन सेल्स को। स्टूडेंट्स आप लोगों को मैंने एक छोटी सी एक्टिविटी दी और वो एक्टिविटी क्या है कि आपने क्विज़ की रिटन प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि इस क्विज़ में पूछे जाने वाले questions board point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसलिए आपने phloem टिश्यू को लॉन्ग वाइज और शॉर्ट वाइज प्रिपेयर कर लेना है ताकि आने वाले वक्त में एग्ज़ाम के प्रिपरेशन में आपको किसी किस्म की डिफ़िकल्टी का सामना ना करना पड़े। उम्मीद है आज के लेक्चर की आपको समझ आ गई होगी। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।